Hello everyone, welcome to our YouTube platform. सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, good morning everyone. So guys, आज का जो हमारा सेशन रहने वाला है उसमें कल जो हमारे एग्जाम हुए हैं Shift 1 एंड Shift 2 दोनों के आंसर्स हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे। उनसे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट पूछे गए हैं उनको डिटेल से मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं, जिसमें हम Higher Education प्लस आपका जो एनवायरमेंट वाला जो सेक्शन है उसको हम कवर अप यहां से करने वाले हैं। Higher Education प्लस Environment है, ये दो सेक्शन है जिनको हम कवर करेंगे। इनसे रिलेटेड जो भी आपके कॉन्सेप्ट्स हो सकते हैं उनको मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए तो आ, शुरू करने से पहले एक बार आप सब लोग एज यूजुअल मुझे चेक करके बता दीजिए कि सबका ऑडियो, वीडियो, पीपीटी सब क्लियर है। सब क्लियर है तो एक बार थम्स अप कर दो कि सर क्लियर है, और इस सेशन को आप एक बार सब लोग शेयर भी कर दीजिए जिससे कि बाकी स्टूडेंट भी हमसे जुड़ पाए। चलो, सो, जैसा कि आप सबको पता है कि हम एग्जाम के जस्ट बाद हमेशा की तरह जो भी क्वेश्चंस आते हैं उनसे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट्स होते हैं, जो भी प्रोबेबल कॉन्सेप्ट पूछे जा सकते हैं, उन सबको इस सेशन में डिस्कस करते हैं। तो चलिए, आई थिंक सब क्लियर है, स्टार्ट करते हैं। तो आ, शुरू करने से पहले दो तीन बातें। अगर आपने JRFAdda ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो सबसे पहले तो JRFAdda ऐप को डाउनलोड करो, क्योंकि ये है आपके लिए one stop solution for the NET JRF preparation. ठीक है जी। इसके अलावा देखो टेस्ट सीरीज अभी भी आपके पास में टाइम है, अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें पेपर 1 प्लस पेपर 2 दोनों आपको मिल जाएंगे टेस्ट सीरीज के लिए। और इसके अलावा जो भी आपको कोई डाउट है, कुछ पूछना है, कोई भी इश्यूज आ रहे हैं, तो आप हमारी सपोर्ट टीम को कॉल कर सकते हैं, वो आपको पूरा गाइड करेंगे रिगार्डिंग द टेस्ट सीरीज। चलिए, so once again good morning to everyone. आप सभी को गुड मॉर्निंग। जल्दी से यार एक बार शेयर करो सेशन को, शेयर करोगे तो काफी स्टूडेंट जुड़ेंगे और हमें भी पता लगेगा कि क्या आपका प्रिपरेशन का लेवल है, कौन से क्वेश्चन है जो शायद मैंने मिस किए हैं, जो एग्जाम में पूछे गए हैं। तो जल्दी से सबको जोड़ लो एक बार। शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे गाइस Higher Education की, कि Higher Education में कौन-कौन से सवाल कल 30 सितंबर के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो Higher Education में कल दो तीन क्वेश्चन हैं तो थोड़े से अलग पूछे गए हैं पिछली शिफ्ट से। क्या क्या थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिला है देखिए। पहला तो देखो डिजी लॉकर जो फैसिलिटी है उससे एक क्वेश्चन पूछा गया था जो पहले नहीं पूछा गया, तो इसको हम डिस्कस करेंगे डिटेल से। एक स्टूडेंट है, उन्होंने बोला कि सर Higher Education की क्लास से आपके काफी क्वेश्चन आए थे। अरे वाह, ये तो अच्छी बात है कि आपके क्वेश्चन एग्जाम में मिल रहे हैं अपनी क्लासेस से। देखो अगर एग्जाम में अगर डायरेक्ट क्वेश्चन मिलता है ना, उससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती, क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है, प्लस आप फुल एश्योर होते हो उस क्वेश्चन पे, तो ये अच्छी बात है। पहला डिजी लॉकर से पूछा गया है, एक क्वेश्चन आपका एंशिएंट यूनिवर्सिटी से पूछा गया था, इसको मैं डिटेल से बताऊंगा अभी आपको। नीति आयोग दोबारा से रिपीट हुआ है, लास्ट ईयर भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, इस बार भी ये रिपीट हो गया है। एनईपी से हर शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहा है, एवरी शिफ्ट में, तो इसका तो अच्छे से इलाज आपको करना ही पड़ेगा। ठीक है, एआईसीटी से दोबारा क्वेश्चन रिपीट हुआ है आपका। एनसीटी, देखो ये है आपकी रेगुलेटरी बॉडीज जो कि मैंने काफी अच्छे से आपको करवाई है, ये क्वेश्चन आपसे कल पूछे गए। ये आपके Higher Education के क्वेश्चन है, जो मोटा मोटा सवाल है वो आपसे यही पूछा गया है कल की शिफ्ट में। इसके अलावा हम बात करते हैं एनवायरमेंट की, तो एनवायरमेंट में कौन-कौन से सवाल पूछे गए, कुछ डिफरेंट क्वेश्चन है जो कल पूछे गए। एक सवाल ये था आपका, डायरेक्ट क्वेश्चन था कि which of the following are human made disaster. तो अब आप ही बता दीजिए कि ये सवाल मैं बार-बार आपको करवा रहा हूं डिजास्टर मैनेजमेंट का, कि यहां से क्वेश्चन आपके आने ही आने हैं, क्योंकि ह-, अभी का जो पैटर्न हम देखें तो उसमें आपके डिजास्टर मैनेजमेंट यानी आपदा प्रबंधन है, वहां से काफी क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं। तो इसको हम डिटेल से करेंगे आज फिर से। वोल्केनिक, एक बीओडी है ना, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, यहां से क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। एक ओजोन से दोबारा से क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ है, जो कि लगभग हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। एक समिट से क्वेश्चन आया था, एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं पता लग पाया, लेकिन अपन पूरी रिवाइज करेंगे। एसडीजी और एमडीजी जो टारगेट्स हैं वहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक ग्रीन हाउस गैसेस से क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, है ना। एक देखो बायो अक्यूमुलेशन नया क्वेश्चन है, ये आपसे पूछा गया है, जो कि मैंने आपको वैसे तो करवाया था, लेकिन एग्जाम में ये नया क्वेश्चन है। एक ग्रीन बेल्ट जो कि आपको मैंने करंट अफेयर में करवाया था, अभी आपको याद भी आ जाएगा अगर पुराने स्टूडेंट जिन्होंने मेरी क्लास ली है तो। ये प्रश्न है जो आपके एनवायरमेंट से कल की शिफ्ट में है जो पूछे गए हैं। ओके, क्लियर एवरीवन? तो ये सवाल है जो कल की क्लास में पूछे गए थे। अब एक एक करके एक एक कॉन्सेप्ट को हम डिस्कस करते हैं अच्छे से, जिससे कि आने वाली शिफ्ट में अगर ऐसे क्वेश्चन आए तो आप तुरंत देखते ही टिक करो, है ना। तो ये लेवल होना चाहिए आपकी प्रिपरेशन का। चलो शुरू करें, तैयार हो सब लोग? एक बार थम्स अप करके बताओ कि सर तैयार हैं, और जल्दी से यार शेयर करो, है ना। काफी कम स्टूडेंट मुझे दिख रहे हैं, एक बार शेयर कर दीजिए जल्दी से।
चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल आपका आया था डिजी लॉकर से कि डिजी लॉकर क्या है। तो समझते हैं सबसे पहले कि डिजी लॉकर क्या है। तो देखो डिजी लॉकर की बात करें तो डिजी लॉकर आपका जो डिजिटल इंडिया जो कैंपेन हमारा चला था, डिजिटल इंडिया कैंपेन जो हमारा चला था उसके तहत, है ना, डिजिटल इंडिया कैंपेन चला था, उसके तहत इसको स्टार्ट किया गया था। अब ये है क्या, देखो लोकर का मतलब सबको पता है, है ना। लोकर का मतलब जहां पे हम ताला लगा के रखते हैं चीजों को, जहां पे चीजें सुरक्षित रखी जा सके, है ना। यहाँ जहां पे कोई भी चीज हो, आपकी कोई भी कीमती चीज होती है जो आपको प्रिय होती है, उसको आप ताला लगा के रखते हो। अब ये जो ताला है वो कैसे लगेगा, डिजिटली लगेगा, है ना। ऐसा वाला ताला नहीं लगेगा वो जो ऐसा होता है, ये ताला ही ऐसा ही था ना, ऐसे ताला होता है ना, वो वाला नहीं। यहाँ पे डिजिटल लॉकर आपको करना है। अब इसका कॉन्सेप्ट समझिए आप, डिजी लॉकर क्या है, हिंदी में भी है इंग्लिश में भी है, दोनों में मैंने दिया है, ठीक है, तो आप पढ़ लेना आराम से इसको। डिजिटल लॉकर की मैं बात करूं तो ये एक फ्लैगशिप इनिशिएटिव है ministry of information and technology under the digital India campaign. पहली चीज तो आपको ये याद रखनी है। दूसरा ये याद रखना है कि ये गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जा रहा है, जिसमें हम हमारे जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको इलेक्ट्रॉनिक वर्जन में क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। Clear everyone? आप ऐसा नहीं है कि जैसे इंटरव्यू देने जा रहे हो आप या कहीं पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है तो उसको कैरी करने की जरूरत नहीं है आपको। आपके पास में लॉगिन आईडी और पासवर्ड होगा, उससे आप उसको एसेस कर सकते हैं। क्लियर एवरीवन? तो याद रखना इसके लिए आपको क्या, मतलब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स है जो यहाँ पे आप सेव कर सकते हो। एक तो देखो इंश्योरेंस, किस किस ने इंश्योरेंस करवाया हो अपना, वो कर सकते हो। अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो यहाँ पे सेव कर सकते हो आप, है ना। पैन कार्ड अपना सेव कर सकते हो, पासपोर्ट, मैरिज सर्टिफिकेट जिनकी हो गई है वो अपना कर सकते हैं, जिनकी होने वाली है वो डिजिटल लॉकर में अपना मैरिज सर्टिफिकेट भी सेव कर सकते हैं, है ना, क्योंकि कई लोग भूल जाते हैं। स्कूल सर्टिफिकेट्स जो आपके कॉलेज के सर्टिफिकेट होते हैं, और आपका एक सर्टिफिकेट और आने वाला है जेआरएफ का सर्टिफिकेट, वो भी इसमें सेव कर सकते हैं, ठीक है। अब ये पता नहीं कौन-कौन लेके आएगा, बट ये आने वाला है आपका, इसको भी सेव कर सकते हो इसमें, है ना।
अब देखो इसके लिए दो टेक्नोलॉजी कंपनी है जिन्होंने एमओयू किया हुआ है, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, एक तो गूगल, एक आपका ड्रॉपबॉक्स। प्लीज इनको जरूर याद रख लेना, ठीक है। एक देखो इसमें एक फैसिलिटी और है कि इसमें URL, URI sorry uniform resource identifier link भी आपको मिलेगा, जिससे कि आ, आ, आप है ना डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट से जो भी आपके डॉक्यूमेंट इश्यू किए गए हैं उनको एक्सेस कर सकते हो। इसकी फुल फॉर्म जरूर याद रखना क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे। Uniform resource identifier, uniform resource identifier, इसको याद रखना। क्लियर? चलो sir, JRF first time add होगा, हाँ जेआरएफ फर्स्ट टाइम ऐड होगा तो आप इसको ऐड कर लेना। अच्छा, आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने डिजी लॉकर पर अपना अकाउंट बनाया हुआ है? आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने अकाउंट बनाया डिजिटल लॉकर पे? नहीं बनाया होगा काफी लोगों ने, ठीक है। चलो आज मैं आपको सिखाता हूं कि इस पे अकाउंट कैसे बनाते हैं। चलो देखो, किसी को भी अकाउंट बनाना हो क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं करना आपको, अपना एक जो आपकी सबसे सुंदर वाली फोटो आती है जिसमें आधार कार्ड में, वो लेके आना है, और एक आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए जो कि आधार नंबर से लिंक हो। आपको कुछ नहीं करना कि आप ministry of electronics and technology की वेबसाइट पे जाओगे और आपका जो आधार नंबर है उसको वहां पे टाइप कर देना। आपके पास में जो जहां पे जो पोर्टल है वहां पे जाके, और अपना ओटीपी आएगा उसको वेरीफाई कर लेना, वैलिडेट कर लेना, आपका अकाउंट है वहां पे बन जाएगा डिजिटल लॉकर पे। फिर आप अपने जेआरएफ का सर्टिफिकेट, उसके बाद में आपका मैरिज सर्टिफिकेट, ये दोनों वहां पे सेव कर सकते हो, और जो भी आपके सर्टिफिकेट होंगे, ठीक है, सारे। इतनी बात समझ में आई आपको डिजिटल लॉकर एवरीवन? अब देखो एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था मैं आपको बता देता हूं। एग्जैक्ट क्वेश्चन ये पूछा गया था कि डिजिटल लॉकर की कौन-कौन सी फैसिलिटीज है, डिजिटल लॉकर की कौन-कौन सी फैसिलिटीज है, ये क्वेश्चन आपसे एग्जैक्ट पूछा गया था, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है कि डिजिटल लॉकर की ये सारी की सारी फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड की जाती है। चलिए जी, अब एक क्वेश्चन आपका जो पूछा गया था वो ये है एंशिएंट यूनिवर्सिटीज। अब देखो इतना सिंपल सवाल है जो आपसे पूछा गया है, यहां से क्या पूछा गया था आपको, एंशिएंट यूनिवर्सिटीज के नाम दिए थे, एंशिएंट यूनिवर्सिटीज के नेम दिए थे। आपने तो पीएचडी कर रखी है एंशिएंट यूनिवर्सिटीज पे, अगर आपने मेरी क्लासेस ली है तो पीएचडी कर ली होगी आपने, ठीक है। तो देखो शुरू करते हैं सेशन को, या, मतलब एंशिएंट यूनिवर्सिटी वाले टॉपिक को शुरू करते हैं। तो कौन-कौन सी हमारी प्राचीन भारत की यूनिवर्सिटीज हैं, एक क्विक रिवीजन है वो हम कर लेते हैं यहां से। ओके, देखो सब सो गाइज, uh, एक बार आप चेक करके बता दें मुझे कि दोबारा से uh, आपका स्टार्ट हो गया है नहीं हो गया, क्योंकि थोड़ा सा टेक्निकल इश्यूज आ गया था, है ना। अभी एक बार चेक कर ले सब लोग, स्टार्ट हो गया तो आप मुझे थम्स अप करके बता दें कि uh, ठीक है, क्लियर है, ओके, है ना, हो गया ना स्टार्ट। हाँ, थोड़ा सा भारी आक्रमण हो गया था क्लास पे, इसलिए बंद हो गया। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो बात कर रहे थे हम एंशिएंट यूनिवर्सिटीज की कि एंशिएंट यूनिवर्सिटीज से आपके क्वेश्चन इस बार पूछे जा रहे हैं। तो अब देखो कौन कौन से सवाल आपके पूछे जा रहे हैं। एक तो देखो आ, मैं आपको पूरा रिवाइज करवा देता हूं, जितनी भी एंशिएंट यूनिवर्सिटीज हैं उसको एक वन गो में आपका पूरा रिवाइज। एक बार चेक करके बताओ अभी ठीक है या दोबारा से बफर कर रहा है आपका। चलो अभी ठीक है, है ना। आ, यार देखो इतनी अच्छे से मैं आपके लिए प्रिपेयर करके लाया था कंटेंट, बट आज नेटवर्क अपना साथ नहीं दे रहा है, कुछ थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, है ना। आप थोड़ा सा प्रेयर करो सरस्वती माता से या भगवान से कि थोड़ा सा ठीक चलाए, क्योंकि आपको बहुत अच्छा कंटेंट है जो अब मैं देने वाला हूँ आज ना। और क्लास में सब बने रहना, है ना, थोड़ा बहुत बीच में दिक्कत हो सकती है। ओके, नालंदा, उदंतपुरी, विक्रमशिला, सोमपुरा और जगदाला और वल्लभी। चले अब देखो दो तीन चीजें हैं जो आपको यहां से याद रखनी है। दो तीन मतलब दो तीन यूनिवर्सिटी है जिनको अच्छे से पढ़ के जाना है आप सबको। एक तो देखो तक्षशिला के बारे में आपको बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। देखो एक तो तक्षशिला जो यूनिवर्सिटी है उसको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है आपको, क्योंकि यहां से आने के प्रश्न संभावित संभावना है। एक आपका नालंदा को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है हमको, ठीक है। एक आपका जो प्रिपेयर करना है आपका विक्रमशिला को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। एक वल्लभी को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। एक देखो जो उदंतपुरी है उसको प्रिपेयर करना है, सोमपुरा को प्रिपेयर करना है, मतलब ये यूनिवर्सिटी तो आपके टिप्स पे होनी चाहिए, मतलब आपको कुछ भी पूछ ले, कुछ भी पूछ ले तो आपको पता हो कि नालंदा क्या है, विक्रमशिला, वल्लभी और उदंतपुरी। अब एक क्विक रिवीजन है इन सारी की सारी यूनिवर्सिटीज का, मैं आपको करवा देता हूं। शुरुआत से शुरू करते हैं तक्षशिला यूनिवर्सिटी। तक्षशिला यूनिवर्सिटी जो है, आ, चलो मैं आपको वैसे लिख के इनका रिवीजन करवाता हूं तो अच्छे से आपको समझ में आएगा, पीपीटी से नहीं। तक्षशिला की बात कर तो तक्षशिला नाम से ही आपको पता लग रहा होगा कि तक्षशिला है कहां पे। तो तक्षशिला की जब मैं बात करता हूं गाइस, तो ये आपका कहां पे है, ये आपका अभी जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान वाला एरिया है, है ना, पाकिस्तान वाला एरिया है, वहां पे ये सिचुएटेड है। और पहले के टाइम पे ये जो एरिया था ये भारत का ही पार्ट था, है ना, गांधार वाला जो एरिया था उसका ये पार्ट था। अब बात करते हैं कि जो तक्षशिला यूनिवर्सिटी है वो किसके लिए फेमस था, तो वो आपका मेडिसिन के लिए फेमस था। किसके लिए फेमस था? मेडिसिन के लिए फेमस था। ठीक है, कई बार आपके मन में सवाल आता है कि ये यूनिवर्सिटी को स्थापना किसने की थी, तो देखो ये हमारे पास सोर्सेज नहीं है कि इसकी स्थापना किसने की थी, लेकिन हाँ हमें इतना पता है कि एक राजा तक्ष हुआ करते थे, है ना, एक राजा तक्ष हुआ करते थे जो कि राजा भरत के बेटे थे, राजा भरत के बेटे थे, है ना, भरत जो हुए उनके बेटे थे राजा तक्ष। तो तक्ष ने तक्षशिला नगर है वो बसाया था और उसी के नाम पे इसका तक्षशिला नाम पड़ा है। ये बहुत एंशिएंट यूनिवर्सिटी है, मेडिसिन के लिए फेमस था। एक चीज आपको याद रखने की 1980 में ये यूनेस्को की साइट बनी थी। ये क्वेश्चन आपसे ऑलरेडी पूछा गया है, मेडिसिन वाला ऑलरेडी पूछा गया है। पाकिस्तान में रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट है, गंधार वाला एरिया है, वहां पे ये सिचुएटेड था। इसके अलावा देखो एक दो चीजें हैं जो इस बार भी एग्जाम में पूछी गई हैं और पिछली बार भी पूछी गई थी कि स्कॉलर, तक्षशिला के स्कॉलर्स कौन कौन से हैं, मतलब इससे जुड़े हुए विद्वान लोग कौन कौन से हैं। तो इससे जुड़े हुए विद्वान लोगों के नाम अगर आपको पूछे तो आप क्या क्या बताएंगे। एक तो देखो चाणक्य है ना, एक आपके आ, जो पाणिनि, ठीक है, पाणिनि का होमलैंड था बेसिकली तक्षशिला, ये यहीं का रहने वाला था, है ना, डे स्कॉलर स्टूडेंट था ये, है ना, ऐसा नहीं होता कि बोर्डिंग में नहीं रहता था, ये डे स्कॉलर था, वहीं का था, मतलब लोकल था वहां का। इसके अलावा विष्णु शर्मा, विष्णु शर्मा, ये सब लोग हैं जो यहां से पढ़े हुए थे, तो आपको ये चीज याद रखनी। एक आपका चरक, तो ये स्टूडेंट हैं जो कि तक्षशिला से पढ़े हुए थे। तो ये चीज आपको याद रखनी है, भूलना नहीं है, ठीक है। इस बार एक क्वेश्चन में पूछा गया था सुश्रुत से, है ना, तो हो सकता है कि आपको यहां से कुछ ना कुछ पूछ ले। इनकी बुक्स जरूर याद रखनी है आपको, सबको ये याद रखना है कि ये कहां से रिलेटेड थे, तो ये तक्षशिला के क्या थे, स्कॉलर्स थे, इस चीज को जरूर याद रखना। अब देखो कुछ चीज छूट तो नहीं गई है इसमें, एक बार रिवाइज कर लो सब लोग, है ना। ये सारा बता दिया, है ना, ये सब बता दिया हमने, ओके। <clears throat> रावलपिंडी में है और ये इतनी पुरानी यूनिवर्सिटी है कि यूनिवर्सिटी ऑफ अलेक्जेंड्रिया, उससे भी पुरानी आपकी ये यूनिवर्सिटीज हैं, तो इस चीज को जरूर याद रख लेना है। और एक चीज और याद रखना कि प्राचीन भारत की इंटेलेक्चुअल कैपिटल ऑफ इंडिया कौन सी थी, तो प्राचीन भारत की इंटेलेक्चुअल कैपिटल ऑफ इंडिया भी तक्षशिला ही थी आपकी। ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि intellectual capital of India during the ancient time Taxila, ये चीज आपको पता हो। क्लियर एवरीवन, है ना, ठीक है। ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स थे जो वहां पे पढ़ाए जाते थे। अब मुझे एक दो चीज आंसर दे दीजिए। विष्णु शर्मा की बुक का नाम बता दो, पाणिनि की बुक का नाम बता दो, चा-, चाणक्य की बुक का नाम बताओ और चरक की बुक का नाम बताओ जल्दी से, क्योंकि बुक्स एंड ऑथर से क्वेश्चन आपके आने के चांसेस हैं, इस बार भी पूछी जा सकती हैं बुक्स एंड ऑथर। तो जल्दी से इसका आंसर दीजिए, है ना। पाणिनि की कौन सी है? अष्टाध्यायी है। चाणक्य की कौन सी है बताओ? अर्थशास्त्र है। विष्णु शर्मा की कौन सी है? पंचतंत्र है, पंचतंत्र। बाकी तो आप सबको पता हो, है ना। चरक संहिता, है ना, चरक की बुक है। ओके, चलिए, तो इस चीज को याद रखना। इसके अलावा देखो अब आ, <clears throat> ये सारा मैंने आपको बता ही दिया है जो भी पढ़ाया था आपको। अब बात करते हैं हम आ, नालंदा यूनिवर्सिटी की। नालंदा यूनिवर्सिटी कहां पे है? ये बिहार में है। पहली चीज आपको ये पता होनी चाहिए कि नालंदा यूनिवर्सिटी कहां पे है, बिहार में है। इसके अलावा देखो <clears throat> जो नालंदा यूनिवर्सिटी है ये एक प्रोमिनेंट सीट ऑफ लर्निंग हुआ करती थी प्राचीन भारत का, यानी एक सीखने का प्रमुख केंद्र था, लर्निंग सेंटर हुआ करता था प्राचीन भारत का। इसके अलावा ये जो यूनिवर्सिटी है ये गुप्त जो डायनेस्टी हुई है भारत में उसके टाइम पे ये बनी है, मतलब फ्लरिश हुई है ड्यूरिंग द फिफ्थ सेंचुरी। और इसको बनाने वाले जो थे वो थे आपके कुमार गुप्त। इसके जो फाउंडर हैं वो कौन थे? कुमार गुप्त, कुमार गुप्त। तो ये चीज भी आपको याद रखनी है। एक चीज जो अभी तक क्वेश्चन इससे पूछा नहीं गया है लेकिन ये पूछा जा सकता है, देखो इसमें थोड़ा सा सुधार कर लीजिए। मैंने पहले शायद आपको 2015 बताया होगा, लेकिन अभी मैंने इसको चेक किया तो ऑथेंटिक जो डेट है वो 2015 नहीं 2016 है इसकी, यूनेस्को वाले, है ना। तो प्लीज इसको करेक्ट कर लीजिए। 2016 में इसको यूनेस्को साइट का दर्जा है जो मिला था, किसको? नालंदा यूनिवर्सिटी को। तो इस चीज को भी आपको याद रखना है। कुमार गुप्त के द्वारा यह बनाई गई थी।
इसके अलावा देखो ये जो यूनिवर्सिटी थी यहाँ पे लगभग दस हजार स्टूडेंट और दो हजार टीचर्स हैं वो रहते थे। इसके अलावा देखो यहाँ पे एक चाइनीज ट्रेवलर है जो आया था जिसका नाम था हेनसांग, सेवन सेंचुरी में भारत में आया था और उसने हमें काफी जानकारी दी थी इस यूनिवर्सिटी के बारे में, ठीक है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए, क्लियर। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एक अटैक और होने वाला था अपनी क्लास पे, लेकिन मैंने बचा लिया है, है ना, वरना तो क्लास दोबारा से बंद होती है आपकी। खैर अभी चल जाएगी, डोंट वरी, अभी थोड़ा सा टेक्निकल इशू चल रहा है। एक देखो इसने ये बताया कि यहाँ पे बी, जो एंट्रेंस लेना है, अगर आपको एडमिशन लेना है तो यहाँ पे एंट्रेंस के थ्रू ही यहाँ पे एडमिशन हो सकता है और सिर्फ बीस परसेंट लोगों का यहाँ पे एडमिशन होता है। तो ये चीज किसने बताई? हेनसांग ने ही बताई हमें, है ना। हेनसांग की किताब का नाम बताओ, हेनसांग की किताब का नाम बताइए सब लोग। सी सु यू की, ठीक है, इनकी किताब का नाम था सुयुकी, जिससे हमें पता लगा है नालंदा यूनिवर्सिटी के बारे में। तो ये थोड़ा सा याद रख लेना, अगर आप याद रख सको तो पूछा जा सकता है आपसे। Clear everyone? यहां पे लाइब्रेरी थी, लाइब्रेरी का नाम आपको याद रखना है धर्मगंज। धर्मगंज है जो इस लाइब्रेरी का नाम था, जिसका मतलब क्या होता है, ट्रेजरी ऑफ ट्रुथ या माउंटेन ऑफ ट्रुथ। ऐसा बताया जाता है कि यहां पे लगभग, है ना, आ, मतलब नौ मिलियन से ज्यादा आपके मैन्युस्क्रिप्ट्स वगैरह ये यहाँ पे आ, मिलती हैं, है ना। तो ये भी थोड़ा सा याद रख लेना। Clear everyone? फिर हम बात करते हैं कि ट्वेल्थ सेंचुरी में एक दुष्ट इंसान आया था बख्तियार खिलजी, और बख्तियार खिलजी ने आके इसको तहस नहस कर दिया। <clears throat> भाई डू यू की नहीं है, सु यू की है। कुछ भी मतलब खुद के मन से क्यों बनाते हो किताबों को? डू यू की नहीं है, सु यू की किताब है, ये चाइनीज बुक है, चाइनीज सोर्सेज से हमें पता लगा, है ना। ऐसे मत करो यार, वरना हेनसांग है ना वो ऊपर से नीचे आएगा कि ये क्या बोल रहा है, ठीक है। बख्तियार खिलजी इसने ट्वेल्थ सेंचुरी में इसको तहस नहस कर दिया था। ये हो गया नालंदा के बारे में, ठीक है। अब देखो नालंदा के बारे में आपको क्या क्या याद रखना है, मैं आपको एक बार रिवाइज करवा देता हूं, ठीक है। कहां पे है? बिहार में, ठीक है। बुद्धिस्ट लर्निंग सेंटर है ये, ठीक है। स्पेशली महायाना बुद्धिज्म की ये सीट है। यहां से एक प्रश्न आपके आ सकते हैं, ठीक है, इसको जरूर याद रखना कि किसकी सीट है, महायाना बुद्धिज्म की। ठीक है, इसके अलावा देखो आपको क्या याद रखना है कि कुमार गुप्त हैं, उन्होंने इसकी स्थापना की। ठीक है, लाइब्रेरी का नाम क्या है, धर्मगंजा है, धर्मगंजा। ठीक है, इसके अलावा देखो एक आ, कौन था आपका, हिंसांग, बुक का नाम आपको बता ही दिया, जो कि सेवन सेंचुरी में आता है, जिसने हमें बताया कि यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी है, टफ एंट्रेंस टेस्ट होता है और जिसमें सिर्फ सात परसेंट, ट्वेंटी परसेंट स्टूडेंट है उन्हीं का एडमिशन होता है, तो बहुत टफ इसमें प्रोसीजर है एडमिशन का, ये उसने हमें बताया था। एक चीज आपको याद रखनी कि नालंदा जो है वो 2016 में यूनेस्को है, यूनेस्को की जो साइट है वो आपकी बनी थी। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें हैं जो आपको याद रखना है एवरीवन। और बख्तियार खिलजी ने आके इसको क्या कर दिया था, तहस नहस कर दिया था, यानी तोड़ दिया था इस यूनिवर्सिटी को। ये चीज आपको याद रखना है। ओके, हाँ, बख्तियार खिलजी ने इसको तोड़ा था। इसके अलावा और तो देखो सारी चीजें हमने डिस्कस कर ही ली हैं ऑलमोस्ट। यहीं से आपके प्रश्न है जो पूछे जाते हैं, लाइब्रेरी कब कौन सी ईयर में इसको यूनेस्को का दर्जा मिला, महायान बुद्धिज्म है, कुमार गुप्त ने इसको स्टेब्लिश किया, लाइब्रेरी का नाम आपको याद रखना है। ठीक है, कौन कौन से सब्जेक्ट्स यहाँ पे पढ़ाए जाते थे, ये सारी की सारी चीजें हैं जो आपसे पूछी जा सकती हैं, तो इस चीज को याद रख लेना है। अब देखो ये है वल्लभी। वल्लभी कहाँ पे है आपकी, गुजरात में है। और वल्लभी की हम बात करें तो गुजरात में है, और ये एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जहां से जो भी पढ़ता था उसको क्या मिलती थी, जॉब मिलती थी। मतलब काफी हाई प्लेसमेंट्स हैं जो इस यूनिवर्सिटी से होते हैं। और वही हेनसांग और इत्सिंग दोनों के दोनों हैं जो <clears throat> यहाँ पे इस यूनिवर्सिटी में गए थे। ठीक है, ये भी आपको याद रख लेना है। और भट्टारक नाम के एक राजा हुए हैं, उन्होंने इस यूनिवर्सिटी को आ, क्या किया था, स्टेब्लिश किया था। तो ये चीज भी आपको याद रखनी है कि भट्टारक जो है, भट्टारक नाम के एक राजा हुए हैं जिन्होंने इस यूनिवर्सिटी को स्टेब्लिश किया था। तो इस चीज को जरूर याद रखना है। टाइम पीरियड आप देख लीजिए, अगर आपसे पूछा जाए तो 475 से 775 एडी के बीच में। ठीक है, इसके अलावा देखो यहाँ से पूरी इंडिया से स्टूडेंट आते थे और यहाँ पे प्लेसमेंट रेशियो है वो बहुत हाई था, ये भी आपको पता होना चाहिए। मैं थोड़ा सा स्पीड से चल रहा हूं क्योंकि रिवीजन क्लास है यार, है ना। अगर आपको डिटेल में पढ़ना हो तो मैराथन क्लास देखना, वहां पे सारी चीजें डिटेल में। वल्लभी की हमने बात कर ली।
ये है आपका विक्रमशिला, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहां से काफी बार है जो आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। क्लियर एवरीवन? चलो जी, और सब लोग है ना आपस में बात मत करो, मेरे से बात कर लो, आपको जो भी बात करनी है ना। आपस में करोगे तो यार समझ में नहीं आएंगी चीजें आपके, है ना, ऊपर से जाएंगी और कल ही आपके क्वेश्चन आ जाएंगे, है ना, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन, तो फिर मुझे मत बोलना। अब देखो ये वल्लभी यूनिवर्सिटी, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी है, ये कहां पे है आपकी? वही बिहार में है। अब जैसा कि आपको देख के कुछ फील हो रहा होगा, है ना, कुछ अंदर से लग रहा होगा कि यार ये क्या है, है ना, आपको सही फील हो रहा है। ये जो यूनिवर्सिटी है ये जैसा आप देख पा रहे हो ये तांत्रिक बुद्धिज्म के लिए फेमस थी, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है इस यूनिवर्सिटी का। क्लियर एवरीवन? बिहार में है, वही बुद्धिस्ट लर्निंग सेंटर है आपका, लर्निंग सेंटर है आपका। और बुद्धिस्ट लर्निंग सेंटर की भी बात करूं तो तांत्रिक बुद्धिज्म के लिए ये आपकी फेमस है, तांत्रिक बुद्धिज्म के लिए फेमस है। अब देखो डर लगेगा तो बचपन में ऐसा बोलते थे ना, डर लगता है तो कि पानी के पास भूत नहीं आते हैं, ऐसा बोलते थे, है ना। तो आपको याद कैसे रखना है इसको कि यार तांत्रिक बुद्धिज्म के लिए है, तंत्र मंत्र होते होंगे तो लोगों को डर लगता होगा। अब डर से बचने के लिए कहां पे जाएंगे? गंगा माता के पास में जाएंगे। तो ये जो यूनिवर्सिटी है ये गंगा रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है। ये प्रश्न आपसे पूछा गया था, गंगा नदी। एक प्रश्न पूछा गया कि कौन सी सीट है बुद्धिस्ट लर्निंग, तांत्रिक बुद्धिज्म के लिए फेमस है, और रिवर कौन सी है? गंगा रिवर। ये जरूर आपको याद रखना है। और हाँ, गंगा में डुबकी लगाने के लिए जाते थे, तो ये चीज आपको मोस्ट इंपोर्टेंट है कि गंगा रिवर के पास में है, क्योंकि डर लगेगा तो पानी में जाएंगे। तांत्रिक बुद्धिज्म के लिए है और बुद्धिस्ट लर्निंग सेंटर है। और इसके जो फाउंडर हैं वो है आपके धर्मपाल। फाउंडर कौन है? धर्मपाल। बस इतना ही है, इतना ही खेल है इसका, है ना, इतना ही खेल है, बस इतना ही आपको याद रखना है। यहीं से आपके मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन है जो मिल जाएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। चलो ये मैंने बता दिया है ऑलरेडी सारा का सारा, कौन सी रिवर के ऊपर है, गंगा रिवर के ऊपर है, धर्मपाल के द्वारा इसको एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। रिलीजियस टीचिंग के लिए फेमस थी, स्पेशली बुद्धिज्म के लिए ये फेमस है। अगर मैं रिलीजियस की बात करूं तो बुद्धिस्ट लर्निंग आपका सेंटर है, ठीक है। हाँ देखो ये ऐसी दिखती है, ऐसे पास में गंगा रिवर है जहां पे ये होती है।
ठीक है, एक चीज और याद रख लेना कि इसकी जो सेंट्रल बिल्डिंग थी, इसकी जो सेंट्रल बिल्डिंग थी वो आपकी कौन सी थी? विज्ञान भवन, है ना। और ये जो यूनिवर्सिटी है ये सिक्स डिफरेंट कॉलेजेस में डिवाइडेड थी और इसकी मेन बिल्डिंग का नाम है विज्ञान भवन। तो ये चीज भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और <clears throat> ये चीज अगर आप याद रख सकते हैं तो रख लीजिए कि हाईएस्ट अथॉरिटी इसका महास्थावीर होता था, जिसको हम कुलपति या बोलते थे। तो महास्थावीर आपसे पूछा जा सकता है कि विक्रमशिला यूनिवर्सिटी में महास्थावीर कौन थे। ये आपसे सिंपल ऐसा पूछा जा सकता है कि प्राचीन भारत की शिक्षा से संबंधित महास्थावीर हैं वो क्या है। तो आपको याद रखना है कि आजकल के जो चांसलर होते हैं ना उनको महास्थावीर बोलते हैं। यूनिवर्सिटी की मेन अथॉरिटी कौन होती है? चांसलर ही तो होती है, है ना। यूनिवर्सिटी की जो मेन अथॉरिटी होती है वो चांसलर ही होती है ना। तो इसको हम क्या बोलते हैं? महास्थावीर बोलते हैं चांसलर को। तो ये भी चीज आपको याद रखना है। <clears throat> ओके, और वही इसको डिस्ट्रॉय किसने किया? वही दुष्ट इंसान बख्तियार खिलजी, है ना। एक टर्किश इन्वेडर था जो भारत में आया, जिसको बहुत चिढ़ मची हुई थी भारत की यूनिवर्सिटीज थे, तो उसने एक एक करके जितने भी हमारे यूनिवर्सिटीज थी, शिक्षा के केंद्र थे, उन सबको तोड़ दिया, है ना। खुंदा खाया हुआ था बहुत बुरी तरह से वो, है ना। क्यों खाया हुआ था? क्योंकि ऐसा होता है ना कि जैसे सामने वाला कोई कॉम्पिटिटर है तो कुछ लोगों अंदर से जेलस होते हैं, तो ऐसे ये जेलस था बख्तियार खिलजी। इसने कुछ नहीं किया, आके सारी के सारी यूनिवर्सिटी को तोड़ दिया। तो इसको भी याद रख लेना कि नालंदा की तरह ही विक्रमशिला को भी जो तोड़ने वाला था वो टर्किश था। अच्छा, एक सवाल आपसे पूछता हूं, है ना, देखते हैं कितने लोग बता पाएंगे। तो तक्षशिला यूनिवर्सिटी है उसको किसने डिस्ट्रॉय किया था? तक्षशिला यूनिवर्सिटी है उसको किसने डिस्ट्रॉय किया, ये मुझे बता दो। तक्षशिला यूनिवर्सिटी को डिस्ट्रॉय करने वाला कौन इंसान था, कौन थे वो? जैसे हमने बात किया कि भाई नालंदा है, विक्रमशिला है, इनको तो टर्किश इन्वेडर ने, तो हूण आक्रमण, आक्रमण, ठीक है, हूण आक्रमण हुआ था, जैसे अपनी क्लास पे आक्रमण हुआ था ना अभी वायरस का, वैसे ही हूण आक्रमण हुआ था, उन्होंने तक्षशिला यूनिवर्सिटी को तहस नहस कर दिया था। तो एक छोटी सी चीज है जो आपको याद रख लेना है। ओके, रावण ने, वाह, रविचंद्र ज्योग्राफी अचीवर्स, नाम इतना छोटा सा इनका, इनके लिए एक बार तालियां बजा दो। इनका बोलना है कि तक्षशिला यूनिवर्सिटी को रावण ने डिस्ट्रॉय किया था, बस यही सुनना बाकी था मुझे। वेरी गुड, है ना, बहुत ही अच्छा। चलो, ये आपकी विक्रमशिला होगी, मैंने पूरा बता दिया। एक जगदाला यूनिवर्सिटी है जिसके फाउंडर है पाल शासक रामपाल, है ना, नॉर्थ बंगाल में है, लेकिन करंट में हम बात करें तो ये बांग्लादेश में है, इसको याद रख लेना है। और ये यूनिवर्सिटी है ये वज्रयान बुद्धिज्म के लिए काफी फेमस थी, इसको जरूर याद रखना है।
उसके अलावा मिथिला यूनिवर्सिटी है, और मिथिला आज भी जो जगह है आपको पता होगा कि जो मिथिला रीजन है बिहार वाला, वहां पे ये मिथिला नाम की जगह है, ठीक है। मिथिला यूनिवर्सिटी को ऐसा बताया जाता है कि जो सीता माता थी उनके पिता का नाम था राजा जनक, तो राजा जनक के टाइम की ये मिथिला यूनिवर्सिटी है। आपको याद क्या रखना है कि ये जो यूनिवर्सिटी है ये न्याय शास्त्र और आपका तर्क शास्त्र के लिए काफी ज्यादा फेमस थी, है ना। न्याय शास्त्र और तर्क शास्त्र के लिए ये, ये यूनिवर्सिटी है जो बहुत फेमस थी। अपन इंडियन लॉजिक की बात करते हैं ना, तो इंडियन लॉजिक के लिए, इंडियन लॉजिक के लिए सबसे ज्यादा फेमस यूनिवर्सिटी है आपकी मिथिला यूनिवर्सिटी, जो कि सीता माता के पिता है राजा जनक, उनके टाइम की यूनिवर्सिटी है। देखना है राजा जनक को, आप में से कितने लोग हैं जो राजा जनक को देखना चाहते हैं? चलो मैं दिखाता हूं, ठीक है, ये देख लो, ठीक है, ये है राजा जनक, ये भगवान राम है, ये माता सीता है, ये इनके ससुर है, ये इनके पापा जी हैं, और इनके पापा जी के टाइम की ये यूनिवर्सिटी थी मिथिला यूनिवर्सिटी। ये क्या करते थे राजा जनक, वहां पे जाते थे और बहुत सारे स्कॉलर को बुलाते थे, उनसे गप्पे मारते थे, यानी बातचीत करते थे, उनसे डिबेट करते थे। ओके, तो ये याद रख लेना। उसके बाद में नाडिया यूनिवर्सिटी है, नादिया यूनिवर्सिटी है, इसको हम नवदीप भी बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं? नवदीप भी बोलते हैं, जो कि गंगा और जांगली रिवर के किनारे पे बसी हुई है। और ये जो नादिया यूनिवर्सिटी है, जब नालंदा और तक्षशिला यूनिवर्सिटी खत्म हो गई थी तब नादिया यूनिवर्सिटी को स्टेब्लिश किया गया था। और इसके तीन सेंटर हैं बेसिकली, ठीक है, है ना, इसके तीन सेंटर हैं, ती, थ्री सेंटर है। ये एक बार क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, है ना, कि ऐसी कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसके तीन सेंटर हैं, तो ये ऑप्शन दिया हुआ था, तो आपको ये याद रख लेना है। ओके जी, सीता के पापा बहुत हैंडसम है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, है ना भाई। भगवानों को तो छोड़ दो यार तुम, है ना, मतलब भगवान भी कोई हैंडसम होते हैं क्या? चलिए, है ना, तो यहां पे क्या याद रखना है कि ये जो यूनिवर्सिटी थी राजा जनक वाली, ये न्याय और तर्क, है ना, तर्क, तर्क शास्त्र के लिए, है ना, लॉजिक के लिए, लॉजिक के लिए, न्याय और लॉजिक, ज्यूरिस्प्रूडेंस और लॉजिक के लिए यूनिवर्सिटी फेमस थी। ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद में है आपका शारदा पीठ, जो हमारी 18 शक्ति पीठ है। अभी देखो नवरात्रा भी चल रहे हैं तो देवी की पूजा होती है, तो हमारे क्या है, 18 शक्ति पीठ है, उसमें से एक शक्तिपीठ हमारी ये भी है शारदा पीठ, है ना। अब शारदा के नाम से आपको पता लग रहा है शारदा जो देवी है वो विद्या की देवी है। किसकी देवी है? विद्या की देवी। तो ये एक हिंदू लर्निंग सेंटर था, ठीक है, हिंदू लर्निंग सेंटर है। आपसे कोई पूछा जाए कि शारदा पीठ क्या है, एक हिंदू लर्निंग सेंटर है, ठीक है। एवरी मंथ प्लीज इसको याद रख लेना है, बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये एक टेम्पल यूनिवर्सिटी है, ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो शारदा पीठ है ये एक टेम्पल यूनिवर्सिटी। सवाल उठता है कि ये है कहां पे, है ना, ये जम्मू एंड कश्मीर में है, ठीक है। ये कहां पे है शारदा पीठ यूनिवर्सिटी? ये जम्मू एंड कश्मीर में है। ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि ये टेम्पल यूनिवर्सिटी है जो कि, अ, कहां पे है, कश्मीर में है। इसको जरूर याद रखना है। जो हमारे 18 महाशक्तिपीठ है उसमें से ये एक शक्तिपीठ है, ग्रैंड शक्तिपीठ है, इसको याद रख लेना है, है ना। और भगवान, अ, माता सरस्वती को ये, अ, मतलब समर्पित है, क्योंकि शारदा नाम उन्हीं का होता है, ये चीज याद रख लेना। इसके बाद में, अ, अच्छा एक चीज और याद रखना, हमने बात कर ली नॉर्थ इंडिया की। अगर आपसे कोई पूछा जाए कि साउथ इंडिया के लर्निंग सेंटर कौन से हैं, तो नागार्जुना विद्यापीठ, ये आपकी कहां पे है, साउथ इंडिया में है, इसको जरूर याद रखना है, भूलना नहीं है। कृष्णा रिवर के आपके किनारे पे ये है, ओके। एक बुद्धिस्ट फिलोसोफर हुए हैं आपके नागार्जुन, है ना, जिन्होंने शून्यवाद, है ना, शून्यवाद की थ्योरी दी थी। शून्यवाद का जो सिद्धांत किसने दिया था ना, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किसके द्वारा दी गई थी, नागार्जुन के द्वारा। उन्हीं के द्वारा ये, उन्हीं के नाम पे यूनिवर्सिटी बनी है नागार्जुना विद्यापीठ, जो कि कहां पे है, कृष्णा नदी के किनारे है, साउथ इंडिया में, है ना। एक आपका और एक बहुत ही मोस्ट अवेटेड क्वेश्चन है जो मुझे मिल गया है, सर पीडीएफ मिल जाएगी क्या? पीडीएफ मिल जाएगी, है ना, टेंशन मत करो, दिल थाम के बैठो, पीडीएफ वगैरह सब मिलेगी, बस आप तो इसको रट के जाओ, जो मैं पढ़ा रहा हूं वो आपके दिल और दिमाग में बैठना चाहिए, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ओके। शून्यवाद की थ्योरी या एक थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो हम बोलते हैं वो नागार्जुन के द्वारा दी गई थी और उन्हीं के नाम पे नागार्जुना विद्यापीठ है जो कि साउथ इंडिया में सिचुएटेड है, कृष्णा नदी के किनारे, इसको याद रख लेना। और उदंतपुरी, ठीक है, ये भी याद रख लेना, याद ठीक है रह जाएगा आपके। धर्मपाल है, पाल डायनेस्टी के शासक है, है ना, मगध वाले एरिया में ये सिचुएटेड है। सोमपुरा है, इसका मैंने बता दिया, धर्मपाल के द्वारा है, बंगाल में सिचुएटेड है। बुद्धिज्म, जैनिज्म और हिंदुइज्म तीनों का ही ये लर्निंग सेंटर है, तो इसको याद रख लेना, ठीक है। ये हो गया आपका यूनिवर्सिटी का रिवीजन, क्लियर। अब देखो, अब बात करते हैं एक नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे दोबारा से रिपीट हुआ है एग्जाम में, नीति आयोग के द्वारा।
नीति आयोग। अब सबसे पहले तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि नीति आयोग है उसकी फुल फॉर्म क्या है। एक तो नीति आयोग की सीईओ कौन है एट प्रेजेंट टाइम, ये चीज मुझे बताओ जल्दी से, ठीक है। चलो सबसे पहले तो देखो हम बात करते हैं कि जो नीति आयोग है, है ना, उसकी फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, national institution for transforming India, क्योंकि ये प्रश्न आपका आ चुका है ऑलरेडी। फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या है, national institution for transforming India. इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1 जनवरी 2015 में इन द प्लेस ऑफ योजना आयोग, यानी प्लानिंग कमीशन के स्थान पर इसको क्या किया गया था, एस्टेब्लिश किया गया था। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया होते हैं वो इसके चेयरपर्सन होते हैं नीति आयोग के, ठीक है। इसके अलावा इसका एक सीईओ होता है, है ना, जो कि प्रधानमंत्री के द्वारा ही सेलेक्ट किया जाता है। और अभी जो हमारे सीईओ हैं वो है परमेश्वरम अय्यर, नए सीईओ बने हैं परमेश्वरम अय्यर, इसके क्या है, सीईओ है। फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, national institution for transforming India. Headquarter कहां पे है, न्यू दिल्ली में है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये चीज आपको पता। इसके अलावा देखो नीति आयोग के द्वारा कौन-कौन से प्लान एंड इनिशिएटिव चलाए जा रहे हैं, तो कई बार पूछा जा सकता है कि 3 ईयर एजेंडा क्या है, है ना। तो 3 ईयर एजेंडा एक विजन था जो कि 2017 से 2020 का एक एजेंडा था जो रखा गया था। एक 7 ईयर विजन है इसका, एक 15 ईयर विजन है। तो ये इतना डीप में तो नहीं पूछेगा, लेकिन फिर भी सेफ साइड के लिए ये हमें पता होनी चाहिए थोड़ी बहुत चीजें, ठीक है। आगे चले, कर लोगे इतना। नेक्स्ट एनईपी 2020 से क्वेश्चन आए हैं, तो इसके लिए, अ, गाइज मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एक वीडियो मैंने बनाया है न्यू शिक्षा नीति पे, नई शिक्षा नीति पे 2 वीडियो बनाए हैं, आपको प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना। Higher Education की जो प्लेलिस्ट है वहां से जाके उन वीडियोस को चेक कर लेना, बहुत डिटेल से मैंने आपको ये करवाया हुआ है, तो वहां से जाके इसको आप चेक कर लीजिएगा सब लोग। अब देखो एक क्वेश्चन पूछा गया था जो कल शिफ्ट में, एक एआईसीटी और एनसीटी के बारे में, एआईसीटी और एनसीटी के बारे में। तो एक क्विक रिवीजन एनसीटी और एआईसीटी का अपन कर लेते हैं। एआईसीटी क्या है, all India council for the technical education, और एनसीटी क्या है, national council for teacher education. तो इनको एक बार डिटेल से अपन देख लेते हैं। तो देखो मैंने आपको पहले भी बताया था, कई बार बताया है कि ये आपकी एक लिस्ट है रेगुलेटरी बॉडीज की, इसकी फुल फॉर्म प्लस इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा आपको पता होना चाहिए। अब कल ही ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। एआईसीटी के बारे में बात करें तो एआईसीटी के बारे में बात करें तो एआईसीटी क्या है, एक स्टेचुरी नेशनल लेवल काउंसिल है जो कि टेक्निकल एजुकेशन के लिए काम करती है। पहली चीज, इसका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो नवंबर 1945 में हुआ था, लेकिन इसको स्टेचुरी बॉडी का जो दर्जा मिला है वो 1987 में मिला है। ये चीज आपको याद रखना है। एआईसीटी क्या काम करती है, ये आपका प्रॉपर प्लानिंग करती है और कोऑर्डिनेशन करती है for the development of technical education and management education system in India. बस इतनी चीज पता हो, ठीक है। टेक्निकल एजुकेशन और मैनेजमेंट एजुकेशन को भारत में जो देखता है वो एआईसीटी देखता है, ठीक है। स्टेब्लिशमेंट कब होता है इसका, 1945 में, और स्टेचुरी बॉडी कब बनती है, 1987। तो ये चीजें हमें पता हो यार, बहुत छोटी-छोटी चीजें हैं, एग्जाम में आती हैं, पूछी जाती हैं, तो ये हमें पता होना चाहिए एवरीवन। अब बात करते हैं आपका national council for teacher education की। तो देखो national council for teacher education है, ये 1973 में ये एक एडवाइजरी बॉडी के रूप में काम करती थी, पहली चीज तो, ठीक है, एक एडवाइजरी बॉडी के रूप में काम करती थी, यानी जो राज्य और केंद्र, केंद्र सरकार प्लस जो राज्य सरकार होती थी उनको क्या करती थी, टीचर्स के मामले में क्या करती थी, एडवाइस करती थी, एडवाइजरी बॉडी थी। लेकिन बाद में हुआ क्या, 1995 में इसको एक स्टेचुरी बॉडी बना दिया गया बाय द पार्लियामेंट एक्ट, ठीक है, ये जरूर याद रखना, national council for teacher education act 1993 के तहत, ठीक है, इसको 1995 में एक स्टेचुरी बॉडी बना दिया जाता है, national council for teacher education. काम क्या है कि जो भी टीचर्स रिलेटेड जो भी मैटर्स होते हैं वो सारा का सारा national council for teacher education ही देखती है। बस इतनी चीजें आपको याद रखनी है, याद रह जाएँगी चीजें एवरीवन। सर हिंदी में आ, देखो रूबी श्रीवास्तवा, मैं हिंदी में बोल रहा हूं, मेरा बोलना यह है कि national council for teacher education, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद जो है वो 1973 में एज अ एडवाइजरी बॉडी, है ना, एक सलाहकार परिषद के रूप में इसको स्थापित किया गया था। फिर 1995 में इस बॉडी को एज अ वैधानिक निकाय, संवैधानिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया, जिसका कार्य यह है कि भारत में जो भी शिक्षक रिलेटेड जो भी चीजें होती हैं, जो भी आपकी एडवाइजरी होनी चाहिए ना, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने हैं, नियम और कानून बनाने हैं, वो सारे के सारे आपके एनसीटी यानी national council for teacher education देखता है। ओके, अब देखो कुछ लोग दोबारा से अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं अपनी क्लास में, आप सब लोग इन लोगों को ब्लॉक कर दो और इनके कमेंट्स पे ध्यान मत देना, ठीक है। अपन अपनी पढ़ाई को रेगुलर करते हैं, ठीक है। आप सब लोग अपने एंड से इनको ब्लॉक कर देना, है ना, क्योंकि देखो मैंने मेरा आक्रमण विफल किया है, आप अपना आक्रमण विफल करो। जो भी ऐसे कमेंट कर रहे हैं उनको ब्लॉक कर देना सब लोग। ओके, नेक्स्ट, ये हमने देख लिया टीचर्स के लिए सारा का सारा। ओके, अब देखो, अब बात करते हैं एनवायरमेंट से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चन है जो आपसे पूछे गए हैं, इनके बारे में बात करते हैं। क्लियर एवरीवन? एनवायरमेंट से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है जो आपके पूछे गए हैं, इन, ए, इनकी हम बात करते हैं। Which of the following are human made disaster, ये प्रश्न आपसे कल पूछा गया था। इसको मैं आपको बताऊंगा कि नेचुरल डिजास्टर और ह्यूमन मेड डिजास्टर में क्या-क्या डिफरेंस है, ये हम बात करते हैं। ठीक है, <clears throat> बीओडी ओजोन रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड से, ओजोन से, समिट से, एसडीजी और एमडीजी गोल से क्वेश्चन पूछा गया था। एक आपका, अ, जो प्रश्न पूछा गया था यहाँ पे ग्रीन बेल्ट से क्वेश्चन पूछा गया था, ग्रीन बेल्ट का एक क्वेश्चन पूछा गया था बायो अक्यूमुलेशन, बायो अक्यूमुलेशन से क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। एक एक करके इन चीजों को समझते हैं। ठीक है, स्टार्ट करें। ओके, शुरू करते हैं इसको। सबसे पहले ये क्वेश्चन था, इसका आंसर आप ही बता दोगे मुझे, मुझे भी पता है कि आप बता दोगे। चलो ट्राई करो, ए, बी, सी और डी। आप बताओ इनमें से कौन सा मानव जनित आपदा है? हिंदी में लिख देता हूं, कौन सी मानव जनित आपदा है, इनमें से कौन सी है जो मानव जनित आपदा है? जल्दी से बताओ, ए, बी, सी या डी। मानव जनित आपदा कौन सी है इसमें? न्यूक्लियर डिजास्टर है, ठीक है, न्यूक्लियर डिजास्टर है, ये मानव जनित आपदा है गाइस। बस यही तो आपसे कल पूछा था। देखो आपने सबने कर दिया इस चीज को क्योंकि आपने पढ़ा हुआ है, क्लास ली हुई है, इसलिए आप सबको आती है ये चीजें। देखो अब देखो हम बात करते हैं इस टेबल की जो मैंने आपको दिखाई थी, शायद, अ, इसमें ऐड की है या नहीं की है, मैं एक बार देख लेता हूँ। चलो इसमें वो ऐड नहीं है, फिर भी आपको पता होगा। हम बात करते हैं कि नेचुरल डिजास्टर होते हैं और आपके मैन मेड डिजास्टर होते हैं। ठीक है, देखो ये न्यूक्लियर एक्सीडेंट, यहाँ पे आपसे यही क्वेश्चन पूछा गया था कि न्यूक्लियर एक्सीडेंट होते क्या है। क्लियर एवरीवन? तो <clears throat> नेचुरल जो डिजास्टर होते हैं इनका क्या होता है कि सडन इंपैक्ट होता है। नेचुरल डिजास्टर में आपके अर्थक्वेक आएंगे, वोल्केनिक इरप्शन आएंगे, साइक्लोन्स आएंगे, फ्लड आएगा, ये सब के सब क्या है, नेचुरल डिजास्टर में यानी प्राकृतिक आपदा में आएंगे, ठीक है। ड्रोट आ गया, फेमाइन आ गया, स्नोस्टॉर्म आ गया, ये सारे के सारे क्या है, नेचुरल डिजास्टर। जैसे किसी ने अटैक कर दिया, अभी जैसे यूक्रेन पे, अ, रशिया ने अटैक किया हुआ है, ताइवान पे चाइना ने अटैक किया हुआ है, अ, हो रही है सिचुएशन, तो वो क्या है आपके मैन मेड डिजास्टर है। नौ ग्यारह को अपने बॉम्बे में, अ, ताज पे अटैक हुआ था, ठीक है, वो है। एयर क्रैशेस हो जाते हैं, है ना, ट्रेन एक्सीडेंट हो गया, फायर लग गई, स्मोक हो गया, न्यूक्लियर डिजास्टर हो गया, किसी ने बॉम्ब गिरा दिया, ये सब के सब क्या है, मैन मेड डिजास्टर की कैटेगरी में आते हैं। बस यही क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो इस चीज को आपको याद रखना पड़ेगा, है ना, ये याद रखना है। एंड ठीक है, तो ये बहुत सिंपल सी चीज है, आप सबको पता होगी, है ना, इसमें अपन ज्यादा, अ, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ओके सर, फेमिन क्या है? फेमिन है अकाल, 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 अकाल नहीं पड़ता मतलब सूखा पड़ जाता है, बारिश नहीं हो रही है, खाने के लिए अन्न नहीं है, पशुओं के लिए चारा नहीं है, है ना, इसको बोलते हैं अकाल, जब बहुत टाइम तक बारिश नहीं होती। चलिए अब एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था बीओडी के बारे में, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड के बारे में, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। अब देखो ये सवाल तो आप ही मुझे जवाब दोगे क्योंकि आपको बहुत अच्छे से मैंने डिफरेंस भी बताया है कि बीओडी और सीओडी इसमें डिफरेंस क्या है। तो सीओडी का मतलब क्या होता है, chemical oxygen demand, chemical oxygen demand, oxygen demand, biological oxygen demand और केमिकल ऑक्सीजन डिमांड मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया हुआ है, एक डायग्राम देखोगे तुरंत आपको समझ में आ जाएगा। बीओडी होता है, ये वो मात्रा होती है जो किसी भी ऑर्गेनिज्म को ऑर्गेनिक मैटर को डिकंपोज करने के लिए चाहिए। सीओडी क्या होती है कि ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों को डिकंपोज करने के लिए चाहिए, वो होती है सीओडी। और बीओडी क्या होती है, सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनिक, कार्बनिक। सीओडी क्या होती है, कार्बनिक और अकार्बनिक दोनों को चाहिए। ये सिर्फ कार्बनिक पदार्थों को तोड़ने के लिए चाहिए होती है, और ये क्या है, कार्बनिक को भी चाहिए प्लस अकार्बनिक को भी चाहिए, कार्बनिक को भी चाहिए प्लस अकार्बनिक दोनों को ये चाहिए होती है। तो ये होती है बीओडी, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड और केमिकल ऑक्सीजन डिमांड। बस इतनी चीज आपको पता है, आप करके आओगे एकदम धमाके से क्वेश्चन को। <clears throat> एक क्वेश्चन आया था ओजोन से रिलेटेड। अब ओजोन से रिलेटेड तो यार आपको क्या ही पढ़ाऊं, आप सब लोग मास्टर बन रखे हो ओजोन के, तो ना ओजोन का तो सबको पता होगा, ठीक है। ओजोन, ठीक है, बहुत अच्छे से बताया हुआ है, काफी वीडियोस भी मैंने बनाए हैं ना, आप दोबारा से इन वीडियोस को देख लेना। मैं क्विक रिवीजन आपको करवा देता हूं। ओजोन जो है वे एक, वो एक ऑक्सीजन की ही क्या है, बहन है, है ना, फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन ही है, मतलब उसी की कजन बहन है ये, जिसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, O three, ठीक है। इसके अलावा हमारे दो तरह की ओजोन होती है, गुड ओजोन होती है और बैड ओजोन होती है, अच्छी और बुरी, है ना, दो होती है इसमें। अब अच्छी ओजोन जो हो, वो होती है जो ऊपर मिलती है आसमान में, क्योंकि लोग अच्छे ऊपर जाने के बाद ये लगते हैं। नीचे जो मिलती है वो आपकी बैड ओजोन होती है। ऊपर वाली अच्छी इसलिए लगती है क्योंकि ये जो सन से जो अल्ट्रावायलेट जो हमारी किरणें आ रही हैं, यूवी रेज आ रही है, उनसे हमें क्या करती है, ये प्रोटेक्ट करती है। नीचे बुरी इसलिए लगती है क्योंकि इससे हमारा क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग होती है। ये ग्रीन हाउस गैस है, इससे क्या होती है, हमारी ग्लोबल वार्मिंग होती है, इसलिए हम इसको गुड ओजोन और बैड ओजोन बोलते हैं। इसके अलावा देखो ओजोन है वो किससे डिप्लीट होती है, जिसको बोलते हैं ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस, जिसको बोलते हैं ओडीएस। ओडीएस में क्या क्या आते हैं आपके, क्लोरोफ्लोरोकार्बन आती है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन आएगी, हेलोन्स आएंगे, मिथाइल ब्रोमाइड आएगी, कार्बन टेट्राक्लोराइड आएगी, है ना, मिथाइल क्लोरोफॉर्म आएगी। ये क्या है, ozone depleting substances, very very important, everyone इसको जरूर याद रखना। बैड ओजोन क्या होती है, जो नीचे मिलती है यानी पृथ्वी पे मिलती है, क्योंकि ये एक हार्मफुल एयर पोल्यूटेंट है। क्लियर एवरीवन? तो इसको जरूर याद रख लेना है। और वर्ल्ड ओजोन डे हम 16 सितंबर को मनाते हैं, थोड़े दिन पहले ही हमने सेलिब्रेट भी किया था आप सबके साथ, ठीक है। 16 सितंबर को हम क्या मनाते हैं, ओजोन डे मनाते हैं, वर्ल्ड ओजोन डे, ठीक है। इस बार की जो थीम है वो है आपकी global cooperation to protect life on earth. और पिछले साल की जो थीम थी वो थी आपकी keeping us Montreal protocol, keeping us food and vaccine cool. इसके अलावा देखो ओजोन से रिलेटेड जो भी आपकी प्रोटोकॉल्स हैं वो आपको रटी होनी चाहिए, जो कि रटी है आपको, मुझे पूरा पता है, ठीक है। वियना होती है आपकी 1985 में, दूसरी होती है आपकी मॉन्ट्रियल जो कि होती है 1987 में, और तीसरी होती है आपकी किगाली जो कि होती है 2016 में। ये चीज आपको पता होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इतनी चीज आपको पता हो, ठीक है। ये सारी मैंने बता दी आपको।
अब देखो समिट्स वगैरह से आपके क्वेश्चन आते हैं, तो इसके लिए एक काम करते हैं, जिनका एग्जाम हो गया देखो उसका तो ठीक है हो गया, लेकिन आने वाले स्टूडेंट के लिए कर सकते हैं कि एक मैराथन सेशन इसका हम लगाएँगे, जिसको आप सब लोगों को देखना है, जिसमें एक ही सेशन में कंप्लीट प्रोटोकॉल समिट्स वगैरह विद करंट, है ना, कंप्लीट प्रोटोकॉल्स समिट्स, है ना, कन्वेंशंस, ये सारी की सारी एक ही सेशन में मैं आपको करवा दूँगा विद करंट अपडेट। चलेगा? ठीक है, हाँ, तो इसको हम करवा देंगे एक ही सेशन में। इसके अलावा <clears throat> एसडीजी और एमडीजी के टारगेट्स हैं, इसके लिए भी देखो अगर आपने पढ़ रखा है वेल एंड गुड, इसको अलग से पढ़ लेना। इसके टारगेट एंड इंडिकेटर से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टारगेट्स एंड इंडिकेटर से आपके क्वेश्चन है जो पूछे जा रहे हैं, तो इसको आपको जरूर याद रखना है। अब इसके लिए भी मैंने इसमें ऐड तो कर दिया है, लेकिन अभी टाइम अपने पास कम है, तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे पहले वो करते हैं अपन। ये तो आपने पढ़ा हुआ है। एक टॉपिक आता है बायो अक्यूमुलेशन, जो कल पूछा गया है, जिसमें मुझे लगता है कि बहुत सारे स्टूडेंट को दिक्कत हुई होगी, है ना, जिसने बेसिक्स जिसके क्लियर नहीं है उनको दिक्कत हुई होगी। तो देखो <clears throat> दो चीजें होती हैं, तीन चीजें होती हैं बेसिकली। एक तो होती है बायो अक्यूमुलेशन, बायो अक्यूमुलेशन, एक टर्म आती है बायो मैग्निफिकेशन, बायो मैग्निफिकेशन, एक और होता है बायो फोर्टिफिकेशन, फोर्टिफिकेशन। एक मैंने थोड़े दिन पहले ही आपको पढ़ाया था बायो फर्टिलाइजर, कल ही पढ़ाया था फर्टिलाइजर। बायो फर्टिलाइजर का एग्जांपल कल हमने दिया भी था, एल्गी, है ना, शैवाल, जो भोला सा प्राणी होता है, ठीक है, सिंपल एल्गी। तो ये बायो फर्टिलाइजर का एग्जांपल है ना। बायोफोर्टिफिकेशन, बायोमैग्निफिकेशन और बायो एक्यूमुलेशन, ये कुछ टर्म्स हैं जो आपको पता होनी चाहिए, है ना, एनवायरमेंट से रिलेटेड। चलो एक एक करके बात करते हैं। <clears throat> बायो एक्यूमुलेशन क्या होता है, इस डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा। मुझे लगा कि ये बेस्ट सिंपल सी चीज है। Increase in the concentration of a pollutant in an organism. For example, इस चिंटू सी मछली ने कुछ खाया, इस चिंटू सी मछली को इस बड़े वाले चिंटू ने खा गया और ये इससे बड़े वाले ने इसको खा गया। तो जो पोल्यूशन है, जो प्रदूषक है, वो आपका क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। इसने खाया, फिर इसने खाया, फिर इसको कोई और आके खा जाएगा, तो इसको क्या बोल रहे हैं, अक्यूमुलेट होना, मतलब वो इकट्ठा होता जा रहा है जब इसको खा रहे हैं तब। बायोमैग्निफिकेशन का मतलब क्या होता है, increase in concentration of a pollutant in a food chain. जैसे जो आपने देखा होगा, जैसे फॉर एग्जांपल एक फूड चेन क्या होती है, खाद्य श्रृंखला जो होती है हमारी, उसमें किसी भी पोल्यूटेंट का कंसंट्रेशन आपका बढ़ता जाता है ना। जो खाद्य श्रृंखला होती है उसमें किसी भी पोल्यूटेंट का अगर कंसंट्रेशन बढ़ता जाता है तो उसको बोलते हैं बायोमैग्निफिकेशन। ये दो अलग-अलग चीजें हैं। देखो कीवर्ड क्या याद रखने हैं, increase in concentration of a pollutant in an organism. Biomagnification का मतलब होता है एक, एक तो देखो फूड चैन बोल रहा है और एक ऑर्गेनिज्म बोल रहा है। इसमें तो सिर्फ इन चिंटुओं की बात कर, की जा रही है, यहां पे किसकी बात की जा रही है, फूड चैन की बात की जा रही है। तो ये आपका कीवर्ड है, इसको आपको याद रखना ही पड़ेगा। याद रख लोगे एवरीवन? बायोमैग्नी अक्यूमुलेशन और बायोमैग्निफिकेशन में क्या डिफरेंस है ये आपको पता होना चाहिए। ये कल क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अब देखो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको बता देता हूं, <clears throat> ग्रीन बेल्ट। ग्रीन बेल्ट से आपका क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो ये है देखो ग्रीन बेल्ट। अब आप मुझे बताओ इसको देख के आपको क्या लग रहा है, ये क्यों बनाई गई है ग्रीन बेल्ट? एनीवन, किसने बनाया ये ग्रीन बेल्ट है जो आपको दिख रही है, ये क्यों बनाई गई होगी? अगर ये आपको पता लग जाएगा तो आप ग्रीन बेल्ट का कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आ जाएगा ना। जगह तो देखो अच्छी लग रही है, है ना। जेआरएफ करोगे तो ऐसी जगह पे जाओगे आराम से, खूब यूनिवर्सिटीज आपको बाहर भेजेंगी, है ना, आउट ऑफ इंडिया जाओगे, कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करोगे, है ना, पैसा भी मिलेगा जाने का, कंटीजेंसी फंड दस हजार रुपए मिलते हैं इसी के लिए, ठीक है। अब आप देख लो, अब देखते हैं, क्लियर एवरीवन। अब देखो इसको समझते हैं, ग्रीन बेल्ट होता क्या है। हुआ क्या था कि जो केंद्र सरकार है उसने एक प्लान बनाया है ग्रीन वॉल, ठीक है, green wall north western part of India में, जिसको हम ग्रीन बेल्ट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जिसको ग्रीन बेल्ट भी बोलते हैं और ग्रीन वॉल भी बोलते हैं। ये इसलिए बनाया था क्योंकि जो हमारा ये, ये मैप देखो आप, ये जो, ये जो वेस्टर्न पार्ट है इंडिया का, दिल्ली से लेके और गुजरात तक एक बेल्ट बनानी है हमें, पेड़ लगाने हैं मतलब, जिससे कि हम मरुस्थलीकरण को रोक पाए, यानी कि डेजर्टिफिकेशन है उसको रोक पाए, इसलिए एक ग्रीन बेल्ट बनाई जा रही है, green belt north western part of India में, ठीक है। ये आपका पोरबंदर से और पानीपत तक ये आपका कवर करेगी, ठीक है। ये क्या है कि एक बैरियर के रूप में काम करेगी, एक बैरियर के रूप में काम करेगी कि जिससे कि जो हमारी, देखो राजस्थान के कोई लोग हों या राजस्थान जाए हों तो गर्मियों में क्या चलती है, बहुत धूल उड़ती है, जिससे कि डेजर्टिफिकेशन है वो एक्सपेंड होता है। तो उसको रोकने के लिए एक वॉल बनाई जा रही है पेड़ों की, ग्रीन वॉल, मतलब बहुत सारे पेड़ हैं वो लगाए जाएंगे यहाँ पे डेजर्टिफिकेशन को यानी मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए। क्लियर एवरीवन? तो ये चीज आपको याद होनी चाहिए, ओके, कि ग्रीन बेल्ट क्या है, ठीक है, ये, ये आपको पता होना चाहिए। ग्रेट ग्रीन वॉल है ना, मतलब कि 1400 किलोमीटर लंबी और 5 किलोमीटर चौड़ी, गुजरात से लेके और दिल्ली हरियाणा तक एक बेल्ट बनाई जाएगी, ठीक है। मैं आपको समझा देता हूं, देखो ऐसे इसकी चौड़ाई की बात करें तो 5 किलोमीटर चौड़ी और लंबाई की बात करें तो 1400 किलोमीटर का एक बेल्ट बनाई जाएगी जिसको हम बोलते हैं ग्रीन बेल्ट। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए एग्जाम के लिए। अब देखो एक छोटी सी चीज और बता देता हूं कि डेजर्टिफिकेशन की बात आई है तो बैक टू बेसिक्स बात कर लेते हैं कि मरुस्थलीकरण। मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए एक कन्वेंशन है जिसका नाम है यूएनसीसीडी, ठीक है। ये 1994 में आपकी साइन होती है जो कि लीगली बाइंडिंग है, ठीक है, कानूनी रूप से क्या है, बाइंडिंग है। और ये निकल के कहां से आती है, यूएनसीसीडी एजेंडा 21 से। और एजेंडा 21 से क्वेश्चन इस बार आपका आ चुका है ऑलरेडी, ठीक है। एजेंडा 21 कहां से निकल के आता है, अर्थ समिट से निकल के आता है, ठीक है। अर्थ समिट या जिसको हम बोल सकते हैं रियो समिट से आपका ये निकल के आता है, रियो समिट 1992 में। इतनी चीज आपको पता होगा ना। डेजर्टिफिकेशन के लिए कौन सी कन्वेंशन है, यूएनसीसीडी, लीगली बाइंडिंग है, 1994 में आती है, एजेंडा 21 से निकल के आती है। एजेंडा 21 किससे निकल के आया, अर्थ समिट से, जो कि 1992 में होती है, जिसको हम रियो समिट भी बोलते हैं, ठीक है एवरीवन। तो ये हो गया। चलो तो देखो आज के लिए अपन इतना ही करते हैं, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। बीच में थोड़ा सा टेक्निकल ग्लिचेस हुए थे लेकिन वो ठीक हो गए थे, है ना। तो I hope आपने एडजस्ट कर लिया होगा इस चीज को। इसके अलावा कोई भी आपके डाउट्स हैं, कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट करके बता देना कि सर ये वाली चीज है जो हमें समझ नहीं आ रही है कमेंट बॉक्स में, तो हम उसके ऊपर डिस्कशन है वो कर लेंगे। पहली चीज तो क्लास के बाद ये मुझे जरूर बताना है कि आपको ये सेशन कैसा लगा कमेंट करके, है ना। कल बहुत सारे बच्चों ने कमेंट्स किए थे, मैंने सारे कमेंट आपके देखे हैं और मुझे पता भी लगा कि आपको कितना फायदा मिल रहा है क्लासेस से। तो आज भी आपको कमेंट करके बताना है कि आपको ये सेशन कैसा लग रहा है। इसके अलावा ये अपनी सात बजे आज हिस्ट्री की क्लास होगी, तो सब लोग हिस्ट्री की जो भी स्टूडेंट है पेपर टू जिनका हिस्ट्री है वो सात बजे मुझे ज्वाइन करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं करवाऊंगा। इसके अलावा अगर आपने JRFAdda ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो JRFAdda ऐप को भी आप डाउनलोड करो, क्योंकि ये है आपके लिए one stop solution for the NET JRF preparation. Clear? ये हमारे सपोर्ट टीम के नंबर हैं, अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहां से आप टेस्ट सीरीज है जो ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारे सपोर्ट टीम के नंबर है, इनको कॉल कर लेना, कोई भी दिक्कत हो तो आप इनको बता देना, है ना। Thank you so much everyone, फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। आज के लिए इतना ही है। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक और शेयर करो, बेल आइकन को प्रेस करो, जिससे कि रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। फिर मिलेंगे guys next session. Okay, bye bye, take care.